आप देख रहे हैं समाचार एजेंसी आफ इंडिया में साइन नियूज चट पूजा को लोक आस्था का महापर्व कहा जाता है चट पूजा जिसे विशेश रूप से बिहार, जारखंड और उत्ते प्रदेश में मनाई जाती है सूरे देव और चटी माता की आराधना का पर्व है यह पर्व चार दिन तक चलता है और इसमें श्रद्धालुन केवल सूरे देवता की पूजा करते है बलकि अपर्णा या चटी माता की भी आराधना करते है इस साल दो हजार चौबीस में यह पर्व मंगलवार पांच नवंबर से आरंभ होगा जो शुकरवार आठ नवंबर तक चलेगा लेकिन चट महावरत तब तक अधूरा है जब तक इससे जुड़ी कता नहीं सुनी या पढ़ी नहीं जाती अगर आप जगत को प्रकाशित करने वाले भगवान भासकर अर्थात सूरे देव की अराधना करते है और अगर आप सूरे नारान के भक्त है तो कमेंट बाक्स में वोम घ्रिनी सूरियाए नमा हत्वा हरियोम तदसत लिखना न भूली जानकार विद्वानों के अनुसार पंचान के अनुसार कार्तिक मास के शुकल पक्ष की चतुर्थी तिथी के साथ छत पूजा शुरू हो जाती है वहीं शष्ठी तिथी को शाम के समय सूरे को अर्धे दिया जाता है इस साल कार्तिक शुकलपक्ष की शष्टी तिथी 7 नवंबर को रात 12 बचकर 41 मिनट से शुरू हो रही है जो 8 नवंबर को रात 12 बचकर 34 मिनट पर समाप्त होगी ऐसे में उद्या तिथी के अनुसार छट पूजा 7 नवंबर को मनाई जाना उचित होगा पंचांग के अनुसार एक साल में लोक आस्था का महापर्व चट दो बार मनाया जाता है पहला चैत्र महीने में जिसे चैती चट कहा जाता है यह चोटे पैमाने पर होता है यानि कुछ गिने चुने परिवार के लोग इसे मनाते है दूसरा कार्थिक महीने में मनाया जाने वाला चट है यह बड़े स्तर पर धूमधाम से मनाया जाता है भारत ही नहीं बलकि देश-विदेश में भी लोग चट पर्व मनाते है महापर्व पर लोग रेल, बस और हवाई जहाद से देश-विदेश से सप्रिवार घर वापस लोटते है चट पूजा का पहला दिन, पांच नवंबर को नहाय खाय चट पूजा का दूसरा दिन, छे नवंबर का करना चत पूजा का तीसरा दिन साथ नवंबर को संधिया अर्धे एवन चत पूजा का चौथा दिन आठ नवंबर को उशा अर्धे दिया जाएगा कार्तिक मास में मनाया जाने वाला चत कार्तिक महीने के शुकल पक्ष की चतुर्थी तिति से चार दिवसिये लोक आस्था का महापर्व चट प्रारम हो जाता है सामाने तोर चट पर्व बोला जाता है इसके अलावा इसे महापर्व, बर्का परब, सूरे शष्ठी, डाला चट, डाला पूजा और छेतरी पूजा के नाम से जाना जाता है इस वरत में महिला, पुरुष नए कपड़े पहनते है चट पूजा की प्रक्रिया जानिये चट पूजा का पहला दिन यानि नहाय खाय पांच नवंबर, मंगलवार है दूसरा दिन छे नवंबर, बुधवार, को खरना है तीसरा दिन साथ नवंबर, दिन गुरुवार को शाम का अरगे है चौथा दिन आठ नवंबर, दिन शुक्रवार को सुबह अरगे के साथ लोक आस्था का महापर्व चट का समापन हो जाएगा सुबह के अरधे के बाद, छट वरती महिलाए घर आकर चट पूजन सामगरी का घर में पूजा कर पारंग करेंगी चट पर्व या शष्टी पूजा कार्तिक शुकलपक्ष के शष्टी को मनाया जाने वाला एक आस्था का बड़ा पर्व है दिवाली के छे दिनों बाद, चट पूजा की शुरुआत होती है इस साल चट पूजा पांच नवंबर से नहाय खाय के साथ शुरू होगी इसके बाद चट पर्व चार दिनों तक चलते हुए खरना संध्या अर्धे, प्रातकालीन अर्खे के साथ आठ नवंबर को समाप्थ हो जाएगा चट पूजा की शुरुआत कैसे हुई इसका जवाब हमें कई पौरानिक कहानियों में मिलता है पौरानिक कहानियों के अनुसार त्रेता युग में माता सीता और द्वापर युग में द्रॉपदी ने चट पूजा वरत रखकर सूरे देव को अर्धे दियत आएए विस्ताव से जानते है चट पूजा का इतिहास और चट पूजा की शुरुआत की कहानि पौरानिक कथा के अनुसार राजा प्रिवरत बहुत दुखी थे क्योंकि उनके कोई संता नहीं थे उन्होंने महर्शी कश्चप को अपनी समस्या बता महर्शी कश्चप ने उन्हें पुत्रेष्टी यग्य कराने की सलाह दी यग्य के दौरान आहुती के लिए बनाई गई खीर रानी मालिनी को खाने को दी गई खीर खाने से रानी गर्भवती हुई और उन्होंने एक पुत्र को जन दिये लेकिन दुर्भाग्य से बच्चा मृत पैदा हुआ राजा प्रियवरत पुत्र के शव को लेकर श्मशान घाट गए और दुख में डूब कर अपने प्रान त्यागने ही वाले थे कि तभी बमहा जी की मानस पुत्री देवी शष्ठी प्रकट हुई देवी ने राजा से कहा मैं स्रिष्ठी की मूल प्रवृत्ती के छठे अंज से उत्पन हुई हूँ इसलिए मेरा नाम शष्ठी है तुम मेरी पूजा करो और लोगों में इसका प्रचार प्रसार कर देवी शष्ठी के कहने पर राजा प्रियवरत ने कार्तिक मास के शुकलपक्ष की शष्ठी तिथी को विधी विधान से उनका वरत किये देवी की कृपा से उन्हें जल्द ही एक स्वस्थ पुत्र की प्राप्ती हूँ राजा ने पुत्र को पुन प्राप करने के बाद नगरवासियों को शष्ठी देवी का प्रताब बताए तब से पश्ठी देवी की आराधना और उनके व्रत की शुरुआत हूँ वही एक अन्ने कथा के अनुसार रामाईन की कहानी के अनुसार जब रावन का वद करके रामजी देवी सीता और लक्षमन जी के साथ अयोधिया वापस लोटे थे तो माता सीता ने कार्तिक मास की शुकल पक्ष की शष्टी को वरत रखकर कुल की सुक शांती के लिए शष्टी देवी और सूरे देव की आरादना कित इसके अलावा द्वापर युग में द्रौपदी ने भी अपने पतियों की रक्षा और खोया हुआ राजपात वापस पाने के लिए शष्टी का वरत रखत इसकी पौरानिक कथा भी जानिये चट पूजा का पौरानिक महित्व बहुत गहरा है माननेता है कि यह पर्व भगवान सूरे और उनकी पत्नी प्रथा की आरादना के लिए मनाया जाता है एक प्रसिद कथा के अनुसार जब महाराज श्रयास ने अपनी पत्नी के गर्भवती होने की खुशी मनाई तब उनकी पत्नी ने भगवान सूरे से प्रार्थना की कि उनके पुत्र में बुद्धिमत्ता और शक्ती भगवान सूरे ने उन्हें छटी माता के माध्यम से आशीरवाद दिये कहा जाता है कि जब एक बार इंद्र देव ने गर्व से अपने बल का प्रदर्शन किया तो सूरे देव ने इसे चुनोती दी इससे नाराज होकर इंद्र ने सूखे की स्थिती उत्पन कर दी इससे परेशान होकर देवताओं ने छटी माता से मदद मांगी छटी माता ने नकेवल इंद्र का गर्व चूर किया बलकि पृत्वी पर बारिश लाने में भी मदद की इस घटना के बाद से चट पूजा का आयोजन शुरू हूँ अब चट पूजा का महत्व जानिये ऐसी मानने ता है कि कई लोग लगातार चार दिनों तक गंगा या अन्ने नदियों किनारे या तालाबों के किनारे रहकर सप्रिवार चट मनाते है वही कुछ वरती सिर्फ दो दिन संधिया कालीन अरगे और प्रातकालीन अरगे के दिन क्रमश शाम और सुबह में घाटों पर जाते है ज्यादातर लोग गंगा किनारे वरत मनाने को प्रात्मिक्ता देते है इसके लिए कई परिवार सुविधा नुसार गंगा किनारे रिष्टेदारों दोस्तों या परिचितों के घर में भी जाकर छट मनाने की प्रात्मिक्ता देते हैं इस पूजा के करने से लोगों की कामनाए पूरी होती है और घर में सुक समरिधिक आवास होता है अब जानिये नाक से लेकर सिर तक सिंदूर का महित्व चट पर्व पर महिलाए सिंदूर अपने सिर से लेकर नाक तक लगाती है और इस सिंदूर की तुलना सूरज की लालिमा से सिकी जाती है इस प्रकार से सिंदूर लगाने के पीछे मानिता है कि सिंदूर की लंबी लाइन की तरह पती की उम्र भी लंबी होगी ऐसा करने से छट माता की कृपा प्राप्ति होती है और वे सुक समरिधी का आशीरवाद देती है जानिये नारंगी सिंदूर ही क्यों लगाया जाता है मांग में आपने सामानने तोर पर लाल रंग का सिंदूर भरे हुए महिलाए देखी होंगी लेकिन छट पर्व पर बिहार और जार्खन की महिलाए नारंगी रंग का सिंदूर सिर से नाक तक लगाती है इसका कारण इस रंग की शुबता है आपको बता दे कि सिंदूर हनुमान जी को चहाया जाता है भगवान हनुमान ब्रहमचारी थे और विवा के बाद दुलहन का ब्रहमचरे वरत समाप्थ होकर ग्रहिस्त जीवन की शुरुवात होती है ये प्रथा बिहार और जार्खन की ही नहीं बलकी कई जगों पर ऐसा होता है हरी ओम अगर आप जगत को प्रकाशित करने वाले भगवान भासकर अर्थात सूरे देव की अरादना करते है और अगर आप सूरे नारान के भक्त है तो कमेंट बाक्स में वोम घ्रिनी सूरिया नम हत्वा हरियोम तचसत लिखना न भूली यहां बताए गए उपाए, लाब, सलाह और कतन आदी सिर्फ माननेता और जानकारियों पर आधारी थे यहां यह बताना जरूरी है कि किसी भी माननेता या जानकारी की समाचार AJC of India के द्वारा पुष्टी नहीं की जाती है यहां दी गई जानकारी में नहीं जानकारी विभिन माध्यमों, जोतिशियों, पंचांग, प्रवचनों, माननेताओ, धर्मगरंथों, दंतकताओ, किम्व दंतियों आधी से संग्रहित की गई है आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो या आलेक को अंतिम सत्य अत्वा दावा ना माने एवन अपने विवे का उप्योग करे समाचार AJC of India पूरी तरह से अंध विश्वास के खिलाफ है किसी भी जानकारी या मानेता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेशगे से सलाह ले अगर आपको समाचार AJC of India में खबरे आदी पसंदा रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर वर सब्सक्राइब अवश्य करे हम नई जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए जय हिंद कर दो पस्ते जाती है का जातीच इसे लाइक, आपको तो आपको अवश्य को तो एका अइएर, दो घू कर早ग Eagle स typical One